करता हूँ मैं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं national highway development programme 1988। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम था, नेशनल हाईवेज़ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेटवर्क डेवलप किया गया था, जिससे हमारे अ, इंडिया की कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गई, हमारा ट्रेड और ट्रांसपोर्ट बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो national highway development programme 1988 was was started in the leadership of Prime Minister Atal Bihari Vajpayee. Atal Bihari Vajpayee के लीडरशिप में ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था और इस प्रोजेक्ट का जो भी हैंडलिंग थी उसको national highway authority of India ने हैंडल किया था। अ, हमारे देश में जो भी हाईवेज़ और नेशनल हाईवेज़ डेवलप होते हैं उसको N H A I, national highway authority of India he handle करती है और ये जो डिपार्टमेंट है वो ministry of roads and transport and highways के अंडर में आता है। ठीक है, तो कौन से वो इस प्रोजेक्ट में कौन से वो दो इम्पॉर्टेंट फेज थे जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो हमारा प्रोजेक्ट फेज है, जो फर्स्ट प्रोजेक्ट फेज है, वो है फेज़ वन GOLDEN QUADRILATERAL. ठीक है, GOLDEN QUADRILATERAL. तो GOLDEN QUADRILATERAL क्या है? तो GOLDEN QUADRILATERAL एक ऐसा हाईवे नेटवर्क बनाया गया था 1988 में जो हमारी इंडिया की फोर मेजर मेट्रो सिटीज़ को आपस में कनेक्ट करता था थ्रू रोड्स। कौन-कौन सी वो मेजर सिटीज़ हैं? वो मेजर सिटीज़ हैं दिल्ली, मुंबई, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। ये चार मेजर मेट्रो सिटीज़ हैं, मेट्रो सिटीज़ हैं इंडिया की, जिसको ये हाईवे आपस में कनेक्ट करता था। इस हाईवे की टोटल लेंथ थी five thousand eight, five thousand four hundred and eighty six kilometre. ठीक है, ये टोटल रोड लेंथ थी इसकी। तो अगर हम इंडिया के मैप में ये रोड नेटवर्क देखना चाहें तो ज़रा देखिए ये इंडिया के मैप में कैसे ये नेटवर्क डेवलप हो रहा है। तो सबसे पहले दिल्ली टू मुंबई को कनेक्ट करने वाला हाईवे, देखिए ये आप जैसे देख सकते हैं, ये दिल्ली टू मुंबई को कनेक्ट करने वाला हाईवे है ये। और इस हाईवे का नाम क्या है? national highway number 8। ठीक है, इस हाईवे का नाम है national highway number 8। दूसरा, दिल्ली टू कोलकाता को कनेक्ट करने वाला ये हाईवे है और इस हाईवे का नाम है national highway number 2। Okay, फिर उसके बाद कोलकाता टू चेन्नई, ये वाला जो हमारा हाईवे है कोलकाता टू चेन्नई चेन्नई ये जो है national highway number five है और फिर चेन्नई टू वापस Mumbai is national highway number four. तो आप देख रहे हैं कि इंडिया के मैप पे ये एक क्वाड्रिलेटरल जैसा शेप डेवलप हो जा रहा है, तो इसीलिए हम इसको कहते हैं GOLDEN QUADRILATERAL. इसको किस नाम से जाना जाता है? GOLDEN QUADRILATERAL. और ये देखिए कितनी अच्छी कनेक्टिविटी, एक एक्सट्रीम पॉइंट्स को कैसे ये हाईवे आपस में जोड़ रहा है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट के कैसे एक्सट्रीम पॉइंट्स को आपस में ये जोड़ रहा है और कितना बेटर हाईवे नेटवर्क है, यूजफुल हाईवे नेटवर्क है आज के डेट में हमारे पास, जो 1988 में डेवलप हुआ था। तो चलिए जल्दी से सेकेंड फेज के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। सेकेंड फेज जो हमारा था वो था नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट CORRIDOR, ठीक है। जो हमारा नॉर्थ साउथ था CORRIDOR था वो कनेक्ट करता था श्रीनगर टू कन्याकुमारी, और जो हमारा ईस्ट वेस्ट CORRIDOR है वो पोरबंदर टू सिलचर को कनेक्ट करता था, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम देख सकते हैं। और ये हमारे इंडिया के फोर एक्सट्रीम पॉइंट्स को आपस में ये हाईवे कनेक्ट कर रहा था। जैसे कि अगर ईस्ट नॉर्थ साउथ CORRIDOR की बात करें तो नॉर्थ में हमारा ये जम्मू एंड कश्मीर, और यहाँ नीचे साउथ में हमारे ये तमिलनाडु में चेन्नई कन्याकुमारी यहाँ पे जाके ये कनेक्ट कर रहा है। और देखिए इस हाईवे से ये ऊपर से लेकर के एकदम नीचे तक फोर एकदम एक्सट्रीम पॉइंट्स को ये हाईवे आपस में कनेक्ट कर रहा है। उसी तरीके से क्रॉस में अगर देखें तो यहाँ गुजरात पोरबंदर और सिलचर, तो यहाँ तक ये आपस में कनेक्ट कर रहा है। और देखिए तो ये चार ऐसे एक्सट्रीम पॉइंट्स को नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट के चार एक्सट्रीम पॉइंट्स को ये हाईवे कनेक्ट कर रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जानने वाली जो ये होती है कि ये हाईवे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं उत्तर प्रदेश के झांसी में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के झांसी में ये हाईवे एक दूसरे को क्रॉस करते हैं और ये एक तरीके से इन ये इस CORRIDOR का एक जंक्शन पॉइंट है झांसी। तो इससे हमें मालूम पड़ा कि 1988 में जो national highway development programme था उसने दो कितने बिग कंट्रीब्यूशन दिया in the field of highways. तो बताइएगा मुझे आपको ये जानकारी पा, पा के कैसा लगा, और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जुड़े रहिए मेरे साथ मेरे इस चैनल पे। Thank you so much.